Hey guys, welcome to the session. Hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। एक टॉपिक पे अक्सर लोग काफ़ी कंफ्यूज होते हैं और काफ़ी बातचीत करते रहते हैं और आजकल काफ़ी हॉट टॉपिक भी बना हुआ है कि आखिर NTA Score का रहस्य क्या है, आखिर Marks कम है फिर भी स्कोर ज़्यादा कैसे। और कई सारे स्टूडेंट्स जो है इस चीज़ को लेके काफ़ी परेशान भी है कि Marks कम नज़र आ रहे हैं फिर भी आपका स्कोर ज़्यादा है, कैसे ये उथल पुथल देखने को मिल रहा है और क्या इस चीज़ों के पीछे वजह है। तो एक्चुअली इसी मुद्दे पे बात करने के लिए मैं इस वीडियो में जुड़ा हूँ कि आखिर में NTA Score का रहस्य क्या है और किस तरीके से आप इसको इंटरप्रेट कर सकते हैं और Marks कम होने के बावजूद भी स्कोर ज़्यादा कैसे हो गया, इस रहस्य के बारे में बातचीत करते हैं। और होपफुली ये वीडियो एंड तक देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि आखिर चीज़ें किस तरीके से जो है वो वर्कआउट करती है। कई सारे स्टूडेंट्स वैसे तो Marks और जो है स्कोर को लेके काफ़ी कंफ्यूज रहते, वो कंफ्यूजन जो है आपको इस वीडियो को देखने के बाद दूर हो जाएगा। तो सीधे शब्दों में अगर मैं शुरू करूं तो चलिए देखिए, आपके पास जो है एक रॉ Marks नजर आता है, ठीक है ना, काइंड ऑफ रॉ मार्क है ना। अब ये रॉ मार्क जो आपके पास होता है, कहीं ना कहीं कई सारे बच्चों या कई सारे केसेस में लगता है कि ये रॉ मार्क है क्या, या जैसे किसी के नंबर, मैं दो केसेस दो स्टूडेंट्स को लेकर और चीज़ों को लेके जो है वो आगे बढ़ रहा हूँ और समझाने की जो है वो कोशिश करूंगा कि क्या बेसिक केसेस चल रहे हैं, ठीक है। सवाल जब ये आता है कि मैं दो स्टूडेंट्स को ले लेता हूँ, एक स्टूडेंट है मेरे पास ए और दूसरा स्टूडेंट है बी। एक डेटाबेस में ए के जो रॉ Marks हैं, ठीक है ना, वो है 91 और इसका जो NTA Score है वो भी 91 है। लेकिन बी स्टूडेंट, उसी सेम शिफ्ट की बात हो रही है, इसका जो Marks है वो बेसिक तौर पे है 79 और जो उसका स्कोर है वो 85 है, ठीक है। तो सबसे बड़ा एक कंफ्यूजन स्टूडेंट्स के बीच में ये है कि उनको लगता है कि एक Marks अगर बढ़ रहा है तो एक परसेंटाइल जो है वो आ रहा है, वो Marks को डायरेक्टली परसेंटाइल से जो है वो रिलेट कर लेते हैं। परसेंटाइल का मतलब यह है कि जो आपका ये NTA Score आया है इससे रिलेट कर लेते हैं, लेकिन NTA Score जो है ये परसेंटाइल के बेसिस पे, जबकि ये Marks आप जो है वो आउट ऑफ 200 जो है वो कैलकुलेट करते हैं, जो कि एक रॉ आंसर की होता है, उस रॉ आंसर की से या जो फाइनल आंसर की है उसके बेसिस पे जो है आप इस चीज़ को कैलकुलेट करते हैं। अब इसमें अगर एक चीज़ समझेंगे तो जो रॉ Marks है उसका परसेंटाइल से डायरेक्ट लिंकअप नहीं होता है, मतलब ऑलरेडी लिंक है लेकिन परसेंटाइल में आपको कुछ फैक्टर्स जो है वो इंक्लूड होते हैं। मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ूंगा तो जरा सा आप ध्यान दीजिए कि जो NTA Score का फॉर्मूला होता है, अगर आपको पता होगा तो ये NTA Score का फॉर्मूला होता है कि 100।
इंटू वो स्टूडेंट्स, 100 इंटू वो स्टूडेंट्स जो बेसिक तौर पे आपके लेस देन स्कोर किए हैं, लेस और इक्वल स्कोर किए, उतने students and divided by total. तो अगर आप देखेंगे, अब ये शिफ्ट वाइज होता है कि उस शिफ्ट में जो है, अगर शिफ्ट वन शिफ्ट टू की बात होती है तो उस शिफ्ट में जो है बेसिक तौर पे ये फॉर्मूला चलता है। आपके परसेंटाइल में आपसे कम कितने लोग स्कोर किए थे और फिर टोटल कितने स्टूडेंट्स है, इसके बेसिस पे जो है वो एनटीए परसेंटाइल कैलकुलेट किया जाता है। मुद्दा ये बनता है कि जब आप यहाँ पे देखते हैं कि आखिर में एक का 90 वर्क्स 91 Marks पे 91 परसेंटाइल ही है, जबकि एक का 79 Marks पे 85 परसेंटाइल है। अब कई लोग इसको डायरेक्टली वन परसेंट से रिलेट करते हैं, इसलिए वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रखा। लेकिन मैं इसी चीज़ को समझाने की कोशिश करता हूं कि एक एग्जाम्पल के थ्रू कि ये कैसे जो है वो पॉसिबल हो सकता है। जरा इस चीज़ को समझिएगा। <clears throat> तो कहीं ना कहीं जब हम इस मुद्दे पे बातचीत करते हैं, ठीक है, तो मैं मान लेता हूं कि जो टोटल स्टूडेंट्स अपीयर हुए हैं, मैंने ये एज्यूम किया है, याद रहे कि ज़रूरी नहीं कि ऐसा ही हो, मैंने ये एज्यूम किया है कि जो टोटल स्टूडेंट्स अपीयर हुए हैं Csir के एग्जाम में वो कितने हुए हैं, फिफ्टी थाउजेंड। कितने हुए हैं, फिफ्टी थाउजेंड हुए हैं। अब अगर ये फिफ्टी थाउजेंड जो है आपने एज्यूम कर लिया कि टोटल स्टूडेंट्स जो अपीयर हुए हैं वो पचास हजार है। अब इनसे एक शिफ्ट में मैं बात कर रहा हूं, ठीक है ना, इन वन शिफ्ट, एक शिफ्ट में जो है पचास हजार है। इसको या टोटल बोल, अगर शिफ्ट में पचास हजार मान सकते हैं, या कोई कहेगा कि नहीं और छोटा, जो भी आपको डेटा लेना है ले सकते। मैंने एक जनरल डेटा लिया है। इसके बेसिस पे अब इसी शिफ्ट में पर्सन ए और पर्सन बी के Marks और स्कोर का क्या इंटरप्रिटेशन और चीजें क्या है। तो पहले आप स्कोर का इंटरप्रिटेशन समझ लीजिए कि आपका स्कोर का इंटरप्रिटेशन है क्या और क्या है उस तरीके का रहस्य, ठीक है। तो जब किसी स्कोर की बात आती है कि किसी ने कहा कि मेरा स्कोर जो है वो 91 परसेंटाइल है और किसी ने कहा कि मेरा स्कोर जो है वो 85 परसेंटाइल है, तो इसका बेसिक मतलब है कि जिसका स्कोर 91 परसेंटाइल है उसका ये सेंस होता है कि ये लगभग 91% लोगों से स्कोर जो है इसका बराबर है या तो उनसे जो है वो ज्यादा है। ये केसेस है कि इसका जो स्कोर है नाइन, जो जितने भी स्टूडेंट रहे उनसे एक, जितने भी स्टूडेंट है उनमें से इक्यानवे प्रतिशत लोगों से जो बेसिक तौर पे इसका नंबर ज्यादा है और नाइन परसेंट लोगों से इसका Marks लेस है, नाइन परसेंट से लेस है और नाइन्टी वन से जो है वो ज्यादा है। थोड़ा एग्जाम्पल के थ्रू समझिए कि मैंने जस्ट फॉर एग्जाम्पल टोटल जो स्टूडेंट है उस शिफ्ट में मैंने दस हजार लिया है। कितना लिया है? दस हजार। यहां पे मैंने दस हजार लिया है जस्ट फॉर इजी कैलकुलेशन। तो कहने का मतलब है दस हजार का जो है 91% क्या होगा, कहने का यह मतलब है कि ये जो स्टूडेंट ए था इसका नंबर बेसिक तौर पे जो हाँ, टेन थाउजेंड का 91% आएगा वो हो जाएगा 9100। मतलब इस पर्सन ने 9100 लोगों से ज्यादा Marks स्कोर किया है। मतलब नौ, इस दस हजार में से 9100 लोग इससे कम या इसके बराबर Marks है, मतलब इससे कम वाले। और इससे ज्यादा कितने लोगों ने किया है? 9%, यानी कि इस स्टूडेंट से, इस स्टूडेंट से नौ सौ लोग जो है वो ज्यादा स्कोर किए। कहने का कुल मिला जुला के ये है कि इसको अगर सिंपल शब्दों में बोला जाए तो यहाँ पे अगर टॉप स्टूडेंट जो भी स्कोर होगा, टॉपर होगा, वो टॉपर होगा, और कहीं ना कहीं टॉपर से इधर जो होगा, अब उस स्टूडेंट का जो नंबर है वो 91 Marks था, जैसा हमें पता था इसका रॉ Marks था 91, तो 91 टॉपर का मान लो whatever X Y Z whatever value, 91 से लेके उस टॉपर के बीच में कितने बच्चे हैं? 900 बच्चे, क्योंकि इतने ही बच्चे इस इक्यानवे से ज्यादा स्कोर किए हैं, बाकी जितने भी 9100 वो इससे कम स्कोर किए। परसेंटाइल का ये मतलब होता है कि आपका जो 100 माइनस परसेंटाइल करोगे ना, तो जितना परसेंटाइल वो बेसिक तौर पे शो करता है कि उससे ज्यादा कितने परसेंट बचे हैं और उससे पहले कितने बचे हैं, ठीक है। तो इक्यानवे प्रतिशत जितना आपका परसेंटाइल है, ये समझ लीजिए कि उतने प्रतिशत लोग जितने अपीयर हुए हैं उन अपीयर में से उतने प्रतिशत लोग आपके बराबर या आपसे कम नंबर कैरी किए हैं। और 100 में से जब उस परसेंटाइल को माइनस करेंगे तो 9, जैसे फॉर एग्जांपल यह 91 के लिए था तो 9% लोग उससे ज्यादा जो है Marks को कैरी किए, ठीक है। तो बेसिक तौर पे ये कहानी जो है वो कैरी आउट हो रही है। <clears throat> तो अल्टीमेटली अब देखा जाए तो इक्यानवे से टॉपर के बीच में कितने बच्चे बचे? 900, और बाकी के जो है इक्यानवे। अब कहीं ना कहीं 85 और 79 का मुद्दा क्या है? अब ये Marks डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, रिलेटेड तो है लेकिन डायरेक्टली नहीं है, क्योंकि इसका 79 Marks था लेकिन 85% है, तो इस 85% का सिनारियो क्या बनता है, जरा ध्यान दीजिए। तो 85% का जो सिनारियो बनता है वो ये कहता है कि देखिएगा 85%, इसका मतलब है कि 85% जो लोग हैं वो इस बंदे यानी जो भी बी बंदा था जिसके उन्यासी नंबर थे उनका नंबर्स उन्यासी से कम होगा या बराबर होगा जी, 85% ऑफ द टोटल का। और 15% लोगों का जो नंबर होगा वो उन्यासी से क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। बेसिक तौर पे ये कहा जाता है 15% अगर यहाँ पे टोटल नंबर की जो बात होती है वो टोटल कितना था, 10,000 था। तो कहा जाए सिंपल शब्दों में कि 1500 लोग, अगर मैं टोटल को 10,000 मान के चल रहा हूं तो उस हिसाब से जो 1500 लोग होंगे जिनका नंबर उन्यासी से ज्यादा होगा और करीब करीब 8500 ऐसे होंगे जिनका नंबर 79 के बराबर या उससे कम है। तो परसेंटाइल का बेसिक मतलब ये कहता है, या बेसिक चीजें जो हैं कुछ इस तरीके से ऑपरेट होती हैं। एक बार सिंपल शब्दों में भी समझिए कि कहीं ना कहीं टोटल जो लोग अपीयर हुए हैं उस शिफ्ट में ये वैल्यू वेरी कर सकती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे 10,000 को ले लिया। अगर एक पर्सन ए था जिसका रॉ मार्क्स 91 और परसेंटाइल 91% था, तो कहने का मतलब यह था कि कहीं ना कहीं 91% लोगों जो लोग होंगे इस टोटल का 91% ऑफ टोटल जो है वो इसके मार्क्स से कम कैरी करेंगे। कितना रॉ मार्क्स था? वो रॉ मार्क्स था जो था वो था 91, यानी 91 से कम या उसके बराबर। और बाकी बचे हुए 100 माइनस 91 करेंगे तो 9% ऑफ टोटल जो होगा उनका मार्क्स 91 से ज्यादा होगा। 91% यानी 9100 लोगों का मार्क्स इक्यानवे से कम और करीब करीब जो है 900 लोगों का मार्क्स इक्यानवे से ज्यादा। तो 10,000 के स्केल पे आप अगर देख रहे थे तो टॉपर का मार्क्स जो भी रहा हो उसमें से करीब इक्यानवे मार्क्स वाला बच्चा यहां स्टैंड करता है, इसके आगे 900 लोग हैं। ठीक है, अब इसके बाद जो है बात करेंगे बी स्टूडेंट की। अब बी स्टूडेंट ये कहता है कि इसके जो रॉ मार्क्स थे वो थे 79, लेकिन परसेंटाइल था 85%। 85% का मतलब यह है कि 85% ऑफ टोटल जो है उनके मार्क्स इस 79 से कम या बराबर होंगे लोगों के जो अपीयर हुए हैं, जो अपीयर हुए हैं। याद रखना कि ये अपीयर के नंबर हैं, total appear in that shift, जिस शिफ्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। और 15% ऐसे लोग होंगे ऑफ अपीयर्ड, जो टोटल अपीयर्ड हुए हैं उनका मार्क्स 79 से ज्यादा, ठीक है, ये मतलब है। अब कहीं कहीं इसका मतलब ये होगा कि 85 जो है 8500 लोग 79 से कम वाले हैं और 1500 लोग जो है 79 से ज्यादा वाले। अब इसी स्केल में देखिए जो टॉपर था उसके मार्क्स व्हाटएवर जो भी रहे होंगे, अब 91 से आगे कितने लोग हैं, 900 लोग हैं, और 79 वाले से आगे कितने हैं, 1500 लोग हैं। ये मतलब होता है कि आपका जो परसेंटाइल है वो ये बताता है कि आपके मार्क्स से कितने लोग आपसे आगे हैं या कितने लोग आपसे पीछे हैं। तो 91 वाले से पीछे लगभग 9100 थे और आगे नौ, 900 थे, मतलब उससे आगे 900 लोग हैं। और 79 वाले का ये परसेंटाइल बताता है कि लगभग 50% उसके आगे है और बाकी जो है कितने उसके बेसिक तौर पे कम है। तो ये चीज आपको इंटरप्रेट कर रही है, यानी 79 और इसके बीच में जो स्टूडेंट है वो कम है, 600 है, तभी तो ये 1500 आ रहा है।
तो ये स्कोर है और इस तरीके से आपको इंटरप्रेट करना पड़ता है। आप जो है सिर्फ और सिर्फ ये नहीं कि पता लगा कि हम एक परसेंट एक परसेंटाइल स्कोर जो है वो रिलेट करके चलोगे तो हो चुका कल्याण। परसेंटाइल और स्कोर का बेसिक मतलब ये होता है कि कितने लोग आपसे आगे हैं और कितने लोग आपसे पीछे हैं, ये सिर्फ ये बताता है। और किसी बंदे का नंबर कम होने के बावजूद भी परसेंटाइल ज्यादा होने का सिर्फ रीजन है कि उस नंबर से आगे वाले नंबर के बीच में लोग कम हैं, ठीक है। ज्यादातर लोग इस इक्यानवे के आसपास है, क्योंकि इसमें देखो 900 लोग हैं, इसमें सिर्फ 600 लोग हैं। इस तरीके की कहानी जब मैंने टोटल को इतना लिया था तब है, ठीक है। तो इन सेंस या इन जनरल अगर आपसे एक स्केल की बात की जाए तो एक स्केल बनता है, ठीक है। इस स्केल पे एक नंबर होगा टॉपर का और एक सबसे होगा जो एकदम बॉटम पे होगा, ठीक है। एक नंबर जो है बॉटम पे होगा, एक टॉपर का। टॉपर का परसेंटाइल जो है वो 100% होता है, क्योंकि उसके ऊपर कोई होता नहीं है, इसी वजह से उसका 100 परसेंटाइल होता है। अब किसी एक बच्चे का जो है, मान लो कि कोई पर्सन वन है, उसका यहाँ पे मार्क्स जो भी होगा, ठीक है, कोई एक पर्सन टू है उसका मार्क्स कुछ भी होगा, पर्सन थ्री है उसका मार्क्स कुछ भी हो, होगा। तो आपका परसेंटाइल ये कहता है, आपका परसेंटाइल ये कहता है टोटल में से कि आपसे आगे कितने लोग हैं, वो ये हो जाता है आपका 100 माइनस जो परसेंटाइल स्कोर है इनटू टोटल अपीयर्ड। जो टोटल स्टूडेंट अपीयर होंगे वो कितने अपीयर्ड हुए हैं, उतने लोग आपसे आगे हैं। और कहीं ना कहीं इस आपसे पीछे वाले क्या हो जाएंगे, आपका जो परसेंटाइल है इनटू टोटल अपीयर्ड, ये आपका हो जाएगा। पर्सन वन से जो है कहीं ना कहीं इतने लोग आगे होंगे और इतने पीछे, ठीक है। इसी तरीके से पर्सन टू का भी हो जाएगा। जब मैं पर्सन टू की बात करूं तो पर्सन टू के लिए यहां पे एक चीज चलेगी, यानी लगभग 100 माइनस इसका जो परसेंटाइल होगा उतने इंटू टोटल करेंगे तो इतने लोग जो है उनका ग्रेटर मार्क्स होगा इस पर्सन से, और इधर जो होगा परसेंटाइल इंटू टोटल कर देंगे तो उतने लोग जो है वो कम है। तो परसेंटाइल जो है ये बताता है कि आप कितने लोगों से आगे और कितने लोगों से पीछे हैं बेसिक तौर पे अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग उस शिफ्ट में, और इसी वजह से शिफ्ट के अकॉर्डिंग जो है ये चीजें बदलती हैं। परसेंटाइल का ना ही कोई लिंक होता है आपके सेक्शन ए बी सी से, ठीक है। कई लोग बोलते हैं सी में ज्यादा है बी में तो होता है, ना ही कोई लिंक होता है आपके कैटेगरी से, ना ही कोई लिंक होता है आपके किसी भी तरीके के टाइप ऑफ क्वेश्चन करने से कि आप कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन करेंगे तो वेरी करेगा, ना ही कोई लिंक होता है आपके प्रीवियस अटेम्प्ट से, ना ही कोई लिंक किसी चीज से नहीं होता। परसेंटाइल ओनली टेल्स अबाउट कि आप किससे आगे हैं और कितने लोगों से पीछे हैं जितने लोगों ने उस शिफ्ट में एग्जाम दिया है, ये बताता है आपका परसेंटाइल। होपफुली कि इस वीडियो में परसेंटाइल का बेसिक मतलब जो है क्लियर हो गया होगा और ये रहस्य भी जो है रिजॉल्व हो गया होगा कि आखिर कुछ लोगों के नंबर कम होने के बावजूद भी जो है परसेंटाइल ज़्यादा क्यों है। बेसिक तौर पे सिर्फ उसका यही सेंस है कि उसके Marks से जो है उस नंबर, नंबर के आसपास या उस रेंज में जो है कम लोग हैं, इसलिए परसेंटाइल तेजी से भागता है। लोग ज्यादा होंगे तो परसेंटाइल धीरे भागेगा। एक सिंपल सा लॉजिक यही कहता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और आगे की वीडियो में मेरे साथ जुड़े रहिएगा। मिलते हैं तब तक, bye. Hello guys, welcome to the channel के साथ जुड़ सकते हैं। सो ज्वाइन Unacademy प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन एंड CSIR को क्रैक करिए स्मार्टली एंड कॉन्फिडेंटली। लेट्स।